Welcome to ExaMs AcadeMy Plus. अभी 68 BPSC में जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसके सॉल्यूशन का ये थर्ड वीडियो है। अगर आपको फर्स्ट और सेकंड वीडियो देखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से फर्स्ट और सेकंड वीडियो को देख सकते हैं, या फिर हमारे प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से फर्स्ट और सेकंड वीडियो को देख सकते हैं। So let's start. आप हमारे सोशल मीडिया को भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप, आप हमारे एफबी पेज, इंस्टाग्राम जो पेज है उसको भी फॉलो कर सकते हैं। और इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो हमारे टेलीग्राम के ग्रुप में डाल दिया गया है जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप वहां से हमारे टेलीग्राम, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और वीडियो का जो पीडीएफ है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 101, पहला तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र बिहार में किस स्थान पर बनाया गया है? ऑप्शन नंबर ए है कदीराबाद जो दरभंगा में है। ऑप्शन नंबर बी दिलबर दिलबरपुर जो दरभंगा में है, जमालपुर जो दरभंगा में है, और ऑप्शन नंबर डी है जो उपर्युक्त में से एक से अधिक, और ऑप्शन ई है उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा option number A Kadirabad Darbhanga. Next question, वर्ष 2019-20 से 20 के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार किस जिले की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है? यानी वर्ष 2019 से 20 के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार किस जिले की जो पर पर्सन जो इनकम है वो सबसे कम है? ऑप्शन जो है वो है सीतामढ़ी, शिवहर, अररिया, उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा option number B Sheohar. Sheohar की जो शिवहर का जो प्रति व्यक्ति आय है वो सबसे कम है। नेक्स्ट, वर्ष 2020 से 21 के लिए नीति आयोग एसडीजी रिपोर्ट के अनुसार बिहार राज्य का स्कोर कितना रहा है? ऑप्शन ए 100 में से बावन, बी जो है वह 100 में से 22, सी जो है वह 100 में से 35 और डी जो है उपर्युक्त में से एक से अधिक और ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए 100 में से 52।
खेलो इंडिया महिला टूर्नामेंट में पहली बार किस खेल को शामिल किया गया है? इसमें ट्रैक साइकिलिंग को है जो फर्स्ट टाइम शामिल किया गया है। तीरंदाजी, क्रिकेट ये सब पहले से ही था। ऑप्शन सी जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किसे अगस्त 2022 में भौगोलिक संकेतक जीआई टैग से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए जो है वह मिथिला मखाना, ऑप्शन बी जो है बिहार का एप्लिक वर्क, बिहार सी जो है वह बिहार के सिक्की घास उत्पाद, ऑप्शन डी जो है वह उपर्युक्त में से एक से अधिक और ऑप्शन ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, मिथिला मखाना को जीआई टैग से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे वर्ष 2022 में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में जोड़ा गया है? नालंदा में नालंदा महाविहार का पुरातात्विक स्थल, ये तो पहले से ही जुड़ा हुआ था। लंगट सिंह कॉलेज में खगोलीय वेधशाला, ये भी पहले से ही जुड़ा हुआ था। बोध गया स्थित महा महाबोधि मंदिर परिषद, ये भी पहले से ही ऐड था। सो इसमें जो आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं। Next, business reforms action plan B R A P द्वारा वर्ष 2020 में व्यापार करने में में आसानी में बिहार ने 36 राज्यों में डैश रैंक हासिल की है। सो बिहार ने 26, बिहार जो है वह छब्बीसवां रैंक हासिल किया है। सो इसका जो आंसर होगा 26 ऑप्शन में नहीं है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर ई। नेक्स्ट, 28 नवंबर 2022 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा गंगा जल आपूर्ति योजना का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया था? Option number A Bodh Gaya, B Lakhisarai, C Rajgir, D उपर्युक्त में से एक से अधिक और ई जो है वो उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो आंसर होगा वो होगा राजगीर। ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस एसोसिएशन बोर्ड ने अक्टूबर 2022 में पुरुष और महिला खिलाड़ियों के लिए समान वेतन की घोषणा की?
Option number A Gujarat cricket association, B जो है बिहार क्रिकेट एसोसिएशन, सी जो है भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड, डी जो है वो उपर्युक्त में से एक से अधिक और ई जो है वो उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड। नेक्स्ट, पिछले दस वर्षों में राज्य राज्य का शहरीकरण बहुत तेजी से बढ़ा है। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में शहरीकरण का स्तर डैश प्रतिशत था, जो बढ़कर वर्तमान में डैश प्रतिशत हो गया है। सो इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। पहले जो था ऑप्शन नंबर बी जो है उसका करेक्ट, इसका जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्रालय ने हाल ही में 2022 में युवा 2.0 योजना का शुभारंभ किया? आयुष मंत्रालय, बी जो है वह शिक्षा एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, ऑप्शन सी जो होगा वह शिक्षा मंत्रालय, डी जो होगा उपर्युक्त में से एक से अधिक और ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा शिक्षा मंत्रालय। ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। गृह मंत्रालय ने नवंबर 2022 को देश की कितनी भाषाओं की फील्ड वीडियोग्राफी के साथ भारतीय मातृभाषा सर्वेक्षण कार्य को पूरा किया है? ऑप्शन ए जो है वो 576, ऑप्शन बी जो है वह 40, ऑप्शन सी जो है वह 233, डी जो है वो उपर्युक्त में से एक से अधिक और ऑप्शन ई जो है वो उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए 576। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस समिति ने 1 फरवरी 2026 से पूर्ण मूल्य निर्धारण निर्धारण स्वतंत्रता की सिफारिश करते हुए गैस मूल्य निर्धारण निर्धारण पर एक रिपोर्ट प्रस्तुत की है? ऑप्शन ए पीके मोहंती समिति, बी जो है वह अरुण गोयल समिति, सी जो है किरीट पारिख समिति पारिख समिति और डी जो है वह उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी किरीट पारिख समिति।
निम्नलिखित में से किस शहर को स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के अनुसार पाँच सितारा कचरा मुक्त शहर रैंक से सम्मानित नहीं किया गया, यानी फाइव स्टार कचरा मुक्त शहर से सम्मानित नहीं किया गया है? मुंबई को सम्मानित किया गया है, सूरत को भी सम्मानित किया गया है, भोपाल को भी सम्मानित नहीं किया गया। तो यहाँ पूछ रहा है नहीं किया गया है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। प्रधानमंत्री ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर पहला ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा डोनी पोलो हवाई अड्डे का उद्घाटन किया? Option number A Dibrugarh, B Dholka, C Itanagar, D उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी ईटानगर। किस जानवर को नवंबर 2022 में भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा एक खाद्य पशु के रूप में अनुमोदित किया गया है? ऑप्शन नंबर ए हिमालयी तहर, बी हिमालयी याक, माउंटेन बकरी, उपर्युक्त में से एक से अधिक और ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी हिमालयी याक। नेक्स्ट, भारत का पहला फ्लोटिंग वित्तीय साक्षरता शिविर हॉल हाल ही में भारत का पहला फ्लोटिंग वित्तीय साक्षरता शिविर शिविर हाल ही में इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक द्वारा निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित किया गया था? Option A Kerala, B Srinagar, C Andaman द्वीप समूह, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक और ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा option number B Srinagar. Next, Bharat के राष्ट्रपति ने निम्नलिखित में से किस जीआईटी सॉरी भारत के राष्ट्रपति ने निम्नलिखित में से किस आईआईटी में परम कामरूप सुपर कंप्यूटर सुविधा का उद्घाटन किया? ऑप्शन ए गुहा गुहा गुवाहाटी, बी खड़गपुर, सी बम्बई, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो गुवाहाटी।
नेक्स्ट, 8 अक्टूबर 2022 को मनाए गए नाइनटीन्थवें भारतीय वायु सेना दिवस पर 80 वायुयानों के घंटे भर का हवाई प्रदर्शन निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित किया गया था? ऑप्शन नंबर ए सुखना झील Chandigarh, option B Gateway of India जो मुंबई में है, ऑप्शन सी डल झील जो जम्मू एंड कश्मीर में है, ऑप्शन डी उपर्युक्त में से एक से अधिक और ऑप्शन ई जो है वो उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए सुखना झील जो चंडीगढ़ में है। भारत सरकार के पोषण अभियान के तहत वर्ष के किस महीने को राष्ट्रीय पोषण माह या नेशनल न्यूट्रिशन मंथ के रूप में जाना जाता है? जुलाई, बी जो है वो मई, सी जो है वो सितंबर, डी जो है वो उपर्युक्त में से एक से अधिक और ई जो है वो उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी सितंबर। नेक्स्ट, चीन के तियांगोंग अंतरिक्ष स्टेशन के हाल ही में लॉन्च किए गए अंतिम मॉड्यूल का नाम क्या है? सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी तियानहे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा ज्वालामुखी है जो पिछले 38 वर्षों में पहली बार फूटा था? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी मौना लो, लोआ। इनमें से किस किसे हाल ही में उनके उपन्यास the seven moons of Maali Almeida के लिए 2022 का बुकर पुरस्कार मिला? ऑप्शन ए जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा सेहान करुणा तिलक। नेक्स्ट, विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 2022 की थीम क्या थी? ऑप्शन नंबर ए अंतरिक्ष और निरं-, निरंतरता, बी अंतरिक्ष में औरतें, सी उपग्रह जीवन को बेहतर बनाते हैं, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए अंतरिक्ष और निरंतरता।
निम्नलिखित में से किस लैबोरेटरी ने दिसंबर 2022 में एक ऐतिहासिक नाभिकीय संलयन सफलता का दावा किया था? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा option number B, Lawrence Livermore National Laboratory. Collins Collins dictionary का वर्ड ऑफ द ईयर 2022 निम्न में से कौन सा है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस देश ने सेनेगल के साथ मिलकर कोप 27 के दौरान अंतर्राष्ट्रीय सूखा लचीलापन गठबंधन का शुभारंभ किया? Option A Spain, option B Italy, option C Germany, option D उपर्युक्त में से एक से अधिक और ऑप्शन ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा option number A Spain. Next question, Bharat में पहली बार किस देश ने दूतावास किस देश के दूतावास ने निहोन्सु के लिए जीआई टैग के लिए आवेदन किया था? ऑप्शन ए दक्षिण कोरिया, ऑप्शन बी चीन, ऑप्शन सी जो है वो जापान है, ऑप्शन डी जो है उपर्युक्त में से एक से अधिक और ऑप्शन ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी जापान। निम्नलिखित में से किस अंतरिक्ष एजेंसी ने यह घोषणा की कि उसने अपने अंतरिक्ष यान को आगे बढ़ाने के लिए भाप का सफलतापूर्वक उपयोग किया है? मतलब किस एजेंसी ने यह घोषणा किया है कि उसका जो अंतरिक्ष यान है उसको आगे बढ़ाने के लिए भाप का सफलतापूर्वक उपयोग किया है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा option number A JAXA. Next, अक्टूबर 2022 में लॉन्च किए गए टेस्ला ह्यूमनॉइड ह्यूमनॉइड रोबोट का नाम क्या है?
Option A paper, option B Optimus, option option C Atlas, option D उपर्युक्त में से एक से अधिक और ऑप्शन ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा option number B Optimus. Tesla humanoid humanoid robot का नाम जो है वो है ऑप्टिमस। नेक्स्ट, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा बिहार में अधिकतम जिलों से लगती है? ऑप्शन ए जो है पश्चिम बंगाल, बी उत्तर प्रदेश, सी झारखंड, डी जो है वो उपर्युक्त में से एक से अधिक और ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो यूपी में जो है वह आठ जिलों के साथ सीमा लगती है। झारखंड में भी आठ के साथ सीमा लगती है, एट जिला के साथ। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा भागलपुर से मिर्जा चेउकी की और की ओर रेल मार्ग में बिहार का अंतिम रेलवे स्टेशन कौन सा है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा option number B, Pirpanti railway station. Bihar में खनिज उत्पादन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए कीजिए। रोहतास में पायराइट का सर्वाधिक भंडार है, ऑप्शन ए। बी चूना पत्थर कैमूर, मुंगेर तथा रोहतास जिले में पाया जाता है और ऑप्शन सी जो है वह जमुई जिले में सोने के भंडार पाए जाते हैं। सो ये ऑप्शन नंबर ए ये भी सही है, ऑप्शन बी ये भी सही है और ऑप्शन सी ये भी सही है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त में से एक से अधिक। बिहार में बहने वाली पवित्र नदी फल्गु निम्नलिखित में से किस में से किन नदियों के संगम से बनती है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, मोहाना और लीलाजन नदी के संगम से फल्गु नदी बनती है।
बिहार में निम्नलिखित में से किस स्थान पर पहली बार चाय बागानों की स्थापना की गई थी? Option A Supaul, option B Thakurganj, option C Bahadurganj, option D उपर्युक्त में से एक से अधिक और ऑप्शन ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ठाकुरगंज। सबसे पहले जो ठाकुरगंज में किया गया था और किशनगंज जो है वह ठाकुरगंज में ही है। सबसे पहले किशनगंज में ही किया गया था, लेकिन और जो ठाकुरगंज जो है वह किशनगंज में ही है। बिहार में, बिहार के निम्नलिखित जिलों का आरोही दशकीय जनसंख्या वृद्धि यानी 2001 से लेकर 2011 के जनगणना के अनुसार सही क्रम चुनिए। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। सबसे अधिक जिला जनसंख्या है मधेपुरा की, उसके बाद किशनगंज की है। सबसे ज़्यादा है मधेपुरा, उसके बाद किशनगंज, उससे कम है सिवान की। तो ऑप्शन बी जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। बिहार में कृषि आधारित उद्योगों में किस खाद्य उद्योग उद्योग का प्रभुत्व है? ऑप्शन नंबर ए गन्ना उद्योग, बी अनाज आधारित उद्योग, सी दाल उद्योग, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक और ऑप्शन ई जो है वो उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा option number B. Next next question next question 138 इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी काबुल नदी। अटॉक में अपनी पहाड़ी यात्रा के अंत में सिंधु नदी अफगानिस्तान की किस नदी से जुड़ती है? तो वो काबुल नदी काबुल नदी के साथ जुड़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व में सुप्रचारित वन्य जीव अभियान है जिसे 1973 में शुरू किया गया था? ऑप्शन नंबर ए सुंदरवन परियोजना, B project tiger, C lion project, D उपर्युक्त में से एक से अधिक और ऑप्शन ई जो होगा उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा option number B project tiger.
नेक्स्ट, क्षोभ मंडल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? यानी ट्रोपोस्फीयर के बारे में इसमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो सही है? सो, इसका जो एवरेज हाइट है वह थर्टीन किलोमीटर, ये इसका करेक्ट आंसर होगा option number A. Next, Pangaea से टूटे हुए दक्षिणी महाद्वीप को क्या कहते हैं? पैंजिया से जो टूट गया उसके दक्षिणी महाद्वीप वाले पार्ट को क्या बोलते हैं? गोंडवाना लैंड। ऑप्शन सी जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा, गोंडवाना लैंड उसको बोलते हैं। नेक्स्ट, आर्कटिक क्षेत्र और अंटार्कटिक महाद्वीप किसके निकट स्थित है? यह उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव के निकट स्थित है। ऑप्शन सी जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, म्यांमार के साथ भारत के किन राज्यों की सीमाएं मिलती हैं? ऑप्शन बी जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम की सीमाएं मिलती हैं। बी जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा समुद्री जैव विविधता के दृष्टिकोण से दुनिया का सबसे समृद्ध क्षेत्र है, जिसमें ज्वार ज्वारनद मुख्य समुद्र समुद्र तट, निकटवर्ती पर्यावरण के जंगल, समुद्री घास, प्रवाल भित्तियां, नमक दलदल और मैंग्रोव के साथ 21 द्वीप शामिल है शामिल है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा option number A. Next, Koppen के वर्गीकरण योजना के अनुसार उत्तर प्रदेश और बिहार किस प्रकार की जलवायु प्रदेश में आते हैं? सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो C W G. Option B जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, भारत की क्षेत्रीय सीमा तट से सम, कितने समुद्री मील किलोमीटर मील या फिर किलोमीटर तक समुद्र की ओर फैले हुए, यानी इंडिया का जो एरिया है वह समुद्र की ओर कितना किलोमीटर तक फैला हुआ है? वह बारह समुद्री मील तक फैला हुआ है और एक समुद्री मील का जो लगभग 21.9 किलोमीटर है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा ऑप्शन नंबर सी होगा। भारत में निम्नलिखित में से कौन सी नदी घाटी कोयले के भंडार भंडारों से समृद्ध है? ऑप्शन ए महानदी नदी घाटी, बी दामोदर नदी घाटी, सी सोन नदी घाटी, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक और ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी दामोदर नदी घाटी।
नेक्स्ट, भारत में चीनी उद्योग के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। ऑप्शन बी, यह वजन कम करने वाला उद्योग है। ऑप्शन सी जो है महाराष्ट्र देश में अग्रणी चीनी उत्पादक के रूप में उभरा है। ऑप्शन डी जो है उपर्युक्त में से एक से अधिक। ऑप्शन ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट, ग्रीष्म के अंत में पूर्व मानसून वर्षा होती है जो केरल और कर्नाटक के तटीय क्षेत्रों में एक सामान्य घटना है। इसे स्थानीय रूप से किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, वातावरण मुख्य रूप से किसके द्वारा गर्म होता है? ऑप्शन ए दीर्घ तरंग स्थलीय विकिरण, बी लघु तरंग सौर विकिरण, सी परावर्तित सौर विकिरण, डी उपर्युक्त में से एक से अधिक और ऑप्शन ई जो है वह उपर्युक्त में से कोई नहीं। सो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, दीर्घ तरंग स्थलीय विकिरण के द्वारा वायुमंडल जो होती है, वायुमंडल जो होता है वह गर्म होता है। सो आज सो आज का जो सेशन है वो BPSC का जो लास्ट सीरीज का ये वीडियो था। फिर मिलते हैं मिलते हैं फिर कल के वीडियो में। कल फिजिक्स का नेक्स्ट पार्ट आएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।